अक्टूबर 2021 से मार्च 2022 तक बिहार के करंट अफेयर्स को देख लेते हैं। बिहार बजट 2022-23 सबसे पहले देखेंगे। उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने 28 फरवरी 2022 को बिहार विधानमंडल में अपने कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया। पहली बार बजट में छह सूत्रों को बिहार के विकास के केंद्र में रखा गया है। यह सूत्र हैं स्वास्थ्य, शिक्षा, उद्योग, कृषि और समवर्ती क्षेत्र, आधारभूत संरचना एवं विभिन्न वर्गों का कल्याण। ये छह सूत्र हैं। पहली बार छह सूत्रों को बिहार के विकास के केंद्र में रखा गया है। रट लीजिएगा इसको। इन सूत्रों पर जो व्यय होंगे उनका भी ज़्यादातर लाभ गाँव को मिलेगा। इससे गाँव की स्थिति में सुधार होगा। बजट में सरकार का जोर युवाओं के कौशल विकास और राज्य में औद्योगिक विकास बढ़ाने पर है। इस बार के बजट में अधिकतर राशि का प्रावधान इन्हीं मद में किया गया है। राज्य के आगामी वित्तीय वर्ष के वार्षिक बजट में छह सूत्रों पर कुल बजट का अड़तालीस दशमलव एक छः प्रतिशत खर्च होगा। राज्य वित्तीय वर्ष कितना? अड़तालीस दशमलव एक छः प्रतिशत खर्च होगा इन छह सूत्रों पर। राज्य वित्तीय वर्ष का बजट आकार दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ रुपए है। तो कितना है आकार? दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ रुपए का है। इस राशि में से गांव के विकास से जुड़े कार्यों पर कुल एक लाख चौदह हज़ार चार सौ इकसठ करोड़ पचास लाख खर्च होंगे। इनमें सर्वाधिक शिक्षा में उनतालीस हज़ार एक सौ इक्यानवे दशमलव आठ सात करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। ये थोड़ा कॉमा में और दशमलव में डिस्टर्ब किया, लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ आप लोग उसको करेक्ट कर लीजिएगा। उनतालीस हज़ार एक सौ इक्यानवे दशमलव आठ सात करोड़ रुपए ये शिक्षा में, अर्थात सर्वाधिक व्यय शिक्षा में किया जाएगा। बजट के छह सूत्र कौन कौन से हैं? एक तो स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य सुविधाओं को और बेहतर बनाने के लिए इस बार अधिक राशि का प्रावधान है। शिक्षा, शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार, गुणात्मक व आधारभूत संरचना को मजबूत किया जाएगा। उद्योग एवं निवेश, उद्योग में निवेश, कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र, ग्रामीण एवं शहरी आधारभूत संरचना और छठा है विभिन्न वर्गों का कल्याण। बिहार बजट 2022-23 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रावधान निम्नलिखित हैं। कुल व्यय याद रखिएगा, बाकी सब याद रखने की जरूरत नहीं है। कुल व्यय दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ रुपए। राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का तीन दशमलव चार सात प्रतिशत है, कई बार पूछा गया है, ये याद रखिएगा। अगर करोड़ रुपए में देखें तो पच्चीस हज़ार आठ सौ पचासी दशमलव एक जीरो करोड़ रुपए का राजकोषीय घाटा है। राजकोषीय घाटे का बजट अनुमान एफ आर बी एम अधिनियम की निर्धारित सीमा के अंदर है, अर्थात जो चार प्रतिशत है उस सीमा के अंदर है। वर्ष 2022-23 के लिए राज्य की आर्थिक समृद्धि दर नौ दशमलव सात प्रतिशत अनुमानित है 2022-23 के लिए। बजट में सुशासन के अंतर्गत आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय दूसरी योजना, सात निश्चय टू योजना के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए 500 करोड़ रुपए का बजट आवंटन किया गया है। ये सात निश्चय इस प्रकार हैं, कौन-कौन से? निश्चय वन, युवा शक्ति बिहार की प्रगति। निश्चय टू, सशक्त महिला सक्षम महिला। निश्चय थ्री, हर खेत तक सिंचाई का पानी। निश्चय फोर, स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। निश्चय फाइव, स्वच्छ शहर विकसित शहर। निश्चय सिक्स, सुलभ संपर्कता। निश्चय सात, सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा। और ये सातों आपको रटना है। इस बार निश्चय टू योजना के लिए, सात निश्चय टू योजना के लिए 500 करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान इस वाले में किया गया है। शिक्षा के वार्षिक बजट में कुल बजट का 16.5% राशि का प्रावधान किया गया है। वहीं स्वास्थ्य के क्षेत्र में 2,870 करोड़ रुपए अधिक खर्च होंगे। इस वर्ष स्वास्थ्य के क्षेत्र में सोलह हज़ार एक सौ चौंतीस दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए खर्च होंगे। गौरतलब है कि शिक्षा और स्वास्थ्य के कुल बजट का बड़ा हिस्सा गांवों पर ही खर्च होता है। ऊर्जा के क्षेत्र में पिछले बजट से 2,915 करोड़ रुपए अधिक खर्च किए जाएंगे। इस बार का ऊर्जा क्षेत्र का बजट ग्यारह हज़ार चार सौ पचहत्तर करोड़ सत्तानवे लाख है। वहीं गांवों के विकास से सीधे तौर पर जुड़े ग्रामीण कार्य पर दस हज़ार छः सौ ग्यारह दशमलव नौ छः करोड़ रुपए। हालांकि ये सभी चीज़ें इतनी महत्वपूर्ण नहीं हैं। बजट में सभी जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोलने का प्रावधान है, उससे युवाओं को रोजगार की जानकारी मिलेगी। तो सभी जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोलने का प्रावधान किया गया है। इन केंद्रों के एक छत के नीचे युवाओं को नब्बे तरह के ट्रेडों का प्रशिक्षण मिलेगा। कितने तरह के? नब्बे तरह के। कोरोना के बावजूद बिहार ने राजस्व प्राप्ति के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। 2020-21 में बिहार ने एक दशमलव दो छः लाख करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त किया था, जो 2021-22 में बढ़कर एक दशमलव आठ छः लाख करोड़ रुपए हो गया था। 2022-23 में राजस्व का लक्ष्य एक दशमलव नौ सात करोड़ निर्धारित किया गया है। नीतीश सरकार का अनुमान है कि 2020-21 की तुलना में वास्तविक राजस्व प्राप्ति में तिरपन प्रतिशत की बढ़ोतरी संभावित है। बिहार सरकार को इस बात का श्रेय देना होगा कि विश्वव्यापी आर्थिक संकट के बावजूद सरकार ने राजकोषीय प्रबंधन को बेहतर स्थिति में रखा है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटे की सीमा को तीन दशमलव पाँच प्रतिशत की सीमा के नीचे रखा गया है। यह एक स्वस्थ वित्तीय प्रबंधन की परिपाटी का हिस्सा है, तो यह भी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। ये आवंटन है प्रमुख बिहार बजट के 2022-23 के, इनको आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं।
और इसमें सर्वाधिक आवंटन शिक्षा में है। शिक्षा के बाद हो सकता है आ जाए कि क्रम से आरोही या अवरोही क्रम में, तो सबसे ज़्यादा शिक्षा में है। उसके बाद है ग्रामीण विकास विभाग में और फिर है कृषि विभाग में। ठीक है, ये बड़े मदों में है, बाकी भी आप देख सकते हैं उसी अनुसार। बिहार में गंगा नदी पर देश के सबसे लंबे रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किया गया है। किस नदी पे? गंगा नदी पे। तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने संयुक्त रूप से बिहार में कितना लंबाई है, चौदह दशमलव पाँच किलोमीटर लंबे रेल सह सड़क पुल का हाल ही में उद्घाटन किया। बिहार के मुंगेर क्षेत्र में N H three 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 B पर गंगा नदी पर बहुप्रतीक्षित पुल का निर्माण किया गया है। रेल सह सड़क पुल परियोजना की लागत छह सौ छियानवे करोड़ रुपए है। नया पुल यात्रा के समय को कम करेगा, पर्यटन कृषि को बढ़ावा देगा और साथ ही रोजगार के अवसर पैदा करेगा। बिहार के प्रमुख पर्यटन और तीर्थ स्थलों में से एक मुंगेर शहर अपने समृद्ध प्राचीन इतिहास, संस्कृति और वाणिज्य के लिए जाना जाता है। इस रेल सह सड़क पुल के बनने से मुंगेर से खगड़िया की दूरी 100 किलोमीटर से भी कम हो जाएगी। साथ ही मुंगेर से बेगूसराय की दूरी 20 किलोमीटर से भी कम हो जाएगी। बिहार जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य। फरवरी 2020-22 में बिहार सरकार ने किस भोजपुरी गायक और भाजपा के सांसद को खादी और बिहार के अन्य हस्तशिल्प उत्पादों का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो मनोज तिवारी को। बिहार के वित्त मंत्री तारा किशोर प्रसाद द्वारा 28 फरवरी 2022 को विधानमंडल में प्रस्तुत वित्तीय वर्ष 2022-23 का राज्य बजट कितने करोड़ रुपए का है? तो दो लाख सैंतीस हजार छह सौ इक्यानवे दशमलव एक नौ करोड़ का है। वित्तीय वर्ष 2022-23 का बिहार राज्य बजट किन छह सूत्रों पर आधारित है? तो ये हम बता ही चुके हैं ऊपर आपको। मार्च 2022 में संपन्न अखिल भारतीय भोजपुरी साहित्य सम्मेलन के 26वें अधिवेशन में किस लेखक को हरिशंकर वर्मा पुरस्कार सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर ओम प्रकाश राजापुरी को। बिहार राज्य बजट 2022-23 में सरकार ने सबसे अधिक सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत बजट किस क्षेत्र के लिए आवंटित किया? शिक्षा के लिए, ये तो आप देख ही चुके हैं। हाल ही में कटिहार जिला की कौन सी ट्रांसजेंडर महिला मिस ट्रांस क्वीन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की पहली ट्रांसजेंडर बन गई है? नव्या सिंह इनका नाम है। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के चालीसवें संस्करण में बिहार को किस पदक से सम्मानित किया गया? स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया बिहार को। हाल ही में भारत के किस राज्य में स्थित जयनगर को नेपाल में कुर्था से जोड़ने वाली रेल संपर्क लाइन नेपाल को सौंप दी गई है? तो बिहार को। तो बिहार को नेपाल से जोड़ने वाली, तो बिहार में जयनगर स्थित है। फरवरी 2023 में बिहार में कहाँ पर भगवान बुद्ध की दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा का उद्घाटन किया जाएगा? तो बोधगया में किया जाएगा, वहाँ पर बन रहा है। पूर्णिया का वह चित्रकार जिसकी पेंटिंग को हाल ही में लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया, तो राजीव राज उर्फ राजीव रंजन को। 12 मार्च 2022 को बिहार के किस शहर में स्टार्टअप कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया? तो पटना में किया गया।
ठीक है, स्टार्टअप कॉन्क्लेव। 22 मार्च को बिहार दिवस पर गांधी मैदान में मुंगेर के अमृत प्रकाश शाह द्वारा बनाए गए पीपल के पांच पत्तों के बीच एक बूंद को दर्शाया गया है, जिसकी थीम है लाइफ नेचर हैप्पीनेस। बिहार के किस जिले में देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क 2022 में शुरू हो सकता है? तो पूर्णिया में। औषधि गुणों से भरपूर किसकी खेती के लिए बिहार के कई जिलों के किसानों को पचास हजार प्रति एकड़ रुपया दिया जाएगा? तो सहजन की खेती के लिए। ठीक है, एनटीपीसी के पूर्ण स्वामित्व वाली वह बिजली परियोजना जिसका निर्माण कार्य हाल ही में पूरा हो गया है, इससे पैदा होने वाली सोलह सौ तिरासी मेगावाट बिजली बिहार को बिजली उत्पादन क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाएगी। तो यह है Naveen Nagar power generating company. हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का पहला टेक्सटाइल मैत्री पार्क के निर्माण की घोषणा की गई है? तो पश्चिमी चंपारण में। ठीक है, राज्य का पहला टेक्सटाइल मैत्री पार्क है, इसलिए महत्वपूर्ण है। बिहार के वह दो व्यक्तित्व जिन्हें वर्ष 2022 के पद्मश्री सम्मान सम्मानित किया गया है, तो यह आचार्य चंदना जी और शैवाल गुप्ता, इनको मरणोपरांत दिया गया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में बिहार के किस जिले में 1300 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली एलिवेटेड रोड को मंजूरी दी है? तो राजगीर में। कहाँ पे? राजगीर में 1300 करोड़ रुपए की लागत एलिवेटेड रोड। 250 करोड़ रुपए की लागत से बिहार के किस जिले में एशिया का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा? एशिया का सबसे बड़ा भोजपुर जिले में। हाल ही में बिहार के किस जिले में जल की बर्बादी रोकने के लिए प्रीपेड मीटर लगाने की योजना शुरू की गई है? तो औरंगाबाद में। ये सभी बहुत महत्वपूर्ण हैं। बिहार के किस जिले की पंचायतों में किसान संगोष्ठी का आयोजन किया गया है? तो भभुआ जिले में किसान संगोष्ठी। देश के किस राज्य में संविदा कर्मियों की सेवा पुस्तिका बनाने की पहल की गई है? तो बिहार में। बिहार के किन शहरों को पीएम गति शक्ति योजना के तहत मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी हब के रूप में विकसित किया जाएगा? तो रट लीजिए, पटना, भागलपुर, बक्सर, कटिहार, हाजीपुर। हाल ही में बिहार सरकार ने मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र खोलने की घोषणा की, यह किस एजेंसी से संचालित होगी? तो समेकित बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। पटना में निर्मित बिहार संग्रहालय का महानिदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो अंजनी सिंह को। बिहार के किस जिले में आयरन अभ्रक के भंडार की खोज के लिए भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण किया जाएगा? तो भागलपुर में, कहलगांव में। तीन फरवरी 2022 को बिहार की किस मैथिली साहित्यकार का निधन हो गया? तो उपन्यास मरीचिक की लेखिका लिली रे का। बिहार के किस धार्मिक स्थल को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में हाल ही में शामिल किया गया है? तो सीतामढ़ी को प्रसाद योजना में। बिहार में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक अतः के प्रसाद योजना पूछता भी है कि पर्यटन मंत्रालय का या संस्कृति मंत्रालय का है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये पर्यटन मंत्रालय का है। कई ऐसे प्रश्न हैं जो आपको कंफ्यूज करेंगे कि यह संस्कृति मंत्रालय का होना चाहिए, लेकिन वो पर्यटन मंत्रालय का निकलेगा, ये पर्यटन मंत्रालय का होना चाहिए लेकिन वो संस्कृति मंत्रालय का निकलेगा। तो ये इसके लिए कंफ्यूजन को दूर करने का एक ही तरीका है कि इनको आप पढ़ लीजिए, कोडिंग कर लीजिए इनकी, ठीक है। तो जो प्रसाद योजना है, तो जब पर्यटन कहीं आप आते जाते हो कहीं मान लीजिए दर्शन करने जाते हो तो वहाँ पे क्या लाते हो? प्रसाद लाते हो, है ना। तो इससे आप समझ लो कि हमको जो है पर्यटन घूमना है और वहाँ से प्रसाद लाना है। तो ये इस तरीके से आपको हमेशा याद रहेगा। तो इसी तरीके की चीज़ें जो कन्फ्यूज़न वाली हैं उनको आप अपने तरह से कोडिंग कर सकते हैं। तो बिहार में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर लगने वाला प्रतिबंध कब से शुरू होगा? 1 जुलाई 2022 से शुरू होगा। वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी logistic ease across different states index 2021 में बिहार की रैंकिंग क्या है? 19वीं। तो ये पहली बात तो इंडेक्स कौन जारी करता है? वाणिज्य मंत्रालय। बिहार इसमें 19वें स्थान पे, इतना महत्वपूर्ण है नहीं वैसे, पहले दूसरे या अंतिम पे होता तो महत्वपूर्ण होता। पुस्तक the new folktales of Bihar, new folktales of Bihar के लेखक कौन है? तो नलिन वर्मा है। बिहार के ऊपर है इसलिए महत्वपूर्ण है। बिहार के किस जिले में उगाए जाने वाले गोविंद भोग चावल को अब बिहार के हर पहाड़ी क्षेत्र में उगाए जाने की योजना है? तो कैमूर, कैमूर में यह उगाया जाता है, लेकिन अब बिहार के हर पहाड़ी क्षेत्र में उगाए जाने की योजना है। अमेरिका में हार्वर्ड एक ग्रेजुएट स्कूल ऑफ एजुकेशन में 2021 सत्र के लिए बिहार के किस छात्र को अध्यक्ष चुना गया? शरद सागर को काफ़ी चर्चित रहे ये। हाल ही में कौन बिहार का पहला ट्रांसजेंडर कांस्टेबल नियुक्त हुआ है? तो रचित राज नाम है इनका। भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण द्वारा एफएसएसआई द्वारा सितंबर 2021 में जारी तीसरा राज्य खाद्य सुरक्षा इंडेक्स जारी किया गया। इसमें बिहार की रैंकिंग क्या है? तो 20वीं रैंक है बिहार की। सितंबर 2021 में बिहार के दूसरे रोपवे का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले में किया? बांका में, बौंसी स्थित मंदार पर्वत पर। बिहार में रूफटॉप सोलर योजना के तहत सोलर प्लेट लगाने के लिए उपभोक्ता को कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की गई? 40 प्रतिशत। बिहार में साहित्य सम्मेलन योग केंद्र की स्थापना किस जिले में की जाएगी? तो पटना में की जाएगी। केंद्र सरकार ने जायडस केडिला का टीका सर्वप्रथम किस राज्य को देने का निर्णय किया? तो बिहार को। बिहार विकास मिशन के द्वारा जारी जिले की रैंकिंग में शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? जहानाबाद, मोस्ट इंपॉर्टेंट। बिहार का कौन सा बंदरगाह अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग से हाल ही में जुड़ गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, गायघाट। बिहार के किस शहर में यूट्यूब पर मुकदमों की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय स्थापित होगा? पटना में, मोस्ट इंपॉर्टेंट। बिहार के किस व्यक्ति को BC one bar BCI bar council of India का चेयरमैन चुना गया? तो मनन कुमार मिश्रा को, गोपालगंज। मनन कुमार मिश्रा को बीसीआई का चेयरमैन चुना गया बार काउंसिल ऑफ इंडिया का। बिहार विभूति सम्मान से 31 दिसंबर 2021 को किसे सम्मानित किया गया? रोहित कुमार को। मीडिया ट्रेंड्स के संस्थापक हैं ये। लोक सेवा अधिकार अधिनियम के तहत जनहित के कार्य के लिए बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो पटना।
बिहार के किस विभाग में हाल ही में ई ऑफिस की शुरुआत हुई? तो कृषि विभाग में। बिहार के सारण में राष्ट्रीय जलमार्ग वन गंगा नदी पर जो कि है पर कालू घाट इंटर मॉडल टर्मिनल का शिलान्यास 2022 में किसके द्वारा किया गया? तो केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा किया गया। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में सरकारी राशन की दुकान से किस अनाज वितरण की केंद्र सरकार योजना को मंजूरी दी गई? तो फोर्टिफाइड चावल के। बिहार के होमी जहांगीर भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र मुजफ्फरपुर में कैंसर जांच के लिए स्थापित विश्व स्तरीय जेनोमिक लेबोरेटरी का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के द्वारा किया गया। तो ये मुजफ्फरपुर में याद रखिएगा। बिहार के किस स्थान पर टाइगर रिजर्व बनाने को मंजूरी मिली है? कैमूर में। बिहार के किस जिले में 400 करोड़ रुपए की लागत से देश का सबसे बड़ा मेगा फूड पार्क बनेगा? तो मुजफ्फरपुर में बनेगा, मोतीपुर ब्लॉक में। बिहार के किस जिले को नीति आयोग के डेल्टा रैंकिंग में सबसे बेहतर आकांक्षी जिला के रूप में नामित किया गया? तो बेगूसराय को। ओके, वीआईए द्वारा संचालित वेंचर पार्क को केंद्र से कितने करोड़ का स्टार्टअप फंड मिला है? तो तीन करोड़ का। बिहार सरकार द्वारा फरवरी 2022 में गोबर से मीथेन गैस बनाने की किस योजना का शुभारंभ किया गया? तो गोवर्धन योजना का। 16 फरवरी 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के किस जिले में एक सौ इक्यानवे दशमलव एक दो हेक्टेयर में फैले जू सफारी का लोकार्पण किया? तो राजगीर जू सफारी। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के सर्वे रिपोर्ट के अनुसार मछली की संख्या सर्वाधिक किस जिले में पाई गई? तो पटना जिले में सर्वाधिक संख्या मछली की पाई गई। पटना रेलवे स्टेशन पर वित्तीय साक्षरता सप्ताह कार्यक्रम 14 से अठारह फरवरी 2022 तक आयोजित किया गया। यह कार्यक्रम किस संस्था द्वारा आयोजित किया गया? तो RBI, reserve bank of India के द्वारा आयोजित किया गया। बिहार के किस योजना की तर्ज पर केंद्र सरकार ने स्माइल योजना लॉन्च की? तो भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तर्ज पर। बिहार के प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहित करने के लिए फरवरी 2022 में जीवा कार्यक्रम की शुरुआत किस संगठन द्वारा की गई? नाबार्ड के द्वारा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। दिल्ली हाट की तर्ज पर बिहार के किस जिले में मिथिला अर्बन हाट का आयोजन किया गया? तो मधुबनी में। बिहार में मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का क्रियान्वयन कब से शुरू करने का निर्देश दिया गया है? तो 15 अप्रैल 2022 से। मुंगेर और बेगूसराय को जोड़ने और जोड़ने वाले सड़क सह रेल पुल मुंगेर ब्रिज का लोकार्पण 11 फरवरी 2022 को किसने किया? तो नीतीश कुमार मुख्यमंत्री और नितिन गडकरी ने किया। बिहार में सीएम नीतीश कुमार ने 15 फरवरी 2022 को सूबे के किस जिले में अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तारापुर मुंगेर में। बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन राज्य के किस जिले में 18 फरवरी 2022 को एथेनॉल उत्पादन इकाई का शिलान्यास किया गया इनके द्वारा? तो भागलपुर में साहू पर बत्ता में। हाल ही में बिहार का कौन सा जिला पहला पेपरलेस कलेक्ट्रेट बना? तो सहरसा।
पेपरलेस कलेक्ट्रेट। बिहार के किस जिले में मिथिला चित्रकला संस्थान और मिथिला ललित कला संग्रहालय भवन बनाया गया? तो मधुबनी में। बिहार के किस जिले में पहली आवासीय स्पोर्ट एकेडमी बनाई जाएगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है पटना में। बिहार के किस क्रिकेटर ने रणजी ट्रॉफी मुकाबले के अपने पहले मैच में 18 फरवरी 2022 को मिजोरम के विरुद्ध 405 गेंदों पर 341 रन बनाकर तिहरा शतक लगाकर नया कीर्तिमान बनाया? तो शकीबुल गनी ने। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तिहरा शतक लगाया, ये रिकॉर्ड है अभी तक। बिहार राज्य सीनियर शतरंज प्रतियोगिता किसने जीती? तो कुमार गौरव ने। जनवरी 2022 में कृषि नेटवर्क नॉरीचर गोधुन गोल्ड ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो पंकज त्रिपाठी को। मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? जगदीश प्रसाद को, उनके उपन्यास पंगु के लिए। जगदीश प्रसाद को पंगु के लिए। बिहार राज्य के मुख्यमंत्री का प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया? एस सिद्धार्थ को। बिहार में गंगा नदी किनारे की कितनी पंचायतों में ओडीएफ बनाया जाएगा? दो सौ इकहत्तर पंचायतों में। बिहार के किस जिले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने समाज सुधार यात्रा का शुभारंभ 22 दिसंबर 2021 को किया? मोतिहारी जिले में। वर्ल्ड फ्रेंच बॉक्सिंग चैंपियनशिप के लिए पहली बार बिहार के किस जिले से खिलाड़ियों का चयन किया गया? तो मुजफ्फरपुर जिले से। जनवरी 2022 में जारी स्मार्ट सिटी रैंकिंग 22 में बिहार का कौन सा जिला राज्य स्तर पर प्रथम स्थान पर और राष्ट्रीय स्तर पर पचासवें स्थान पर रहा? तो भागलपुर जिला। बिहार राज्य स्तर पर प्रथम स्थान पर रहा, राष्ट्रीय स्तर पर पचासवें स्थान पर रहा, जो स्मार्ट सिटी रैंकिंग 2022 जारी की गई। हाल ही में आयोजित इंडिया स्किल्स की राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार को कितना मेडल प्राप्त हुए? तो 11 मेडल इसमें प्राप्त हुए बिहार को। बिहार मूल के अमेरिकी जिन्हें सितंबर 2021 में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता के लिए एम्बेसडर एट लार्ज नियुक्त किया, तो राशद हुसैन को। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा हाल ही में बिहार के किस शहर में डबल डेकर फ्लाईओवर का शिलान्यास किया गया? तो पटना में। अवैध रूस से प्रवेश करने वाले विदेशी घुसपैठियों के लिए बिहार के किस शहर में राज्य का पहला डिटेंशन सेंटर खोला गया है? तो हाजीपुर जिले में, हाजीपुर में। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अवैध रूस से, अब अवैध रूप है ये, रूस नहीं है। अवैध रूप से प्रवेश करने वाले विदेशी घुसपैठियों के लिए बिहार के किस शहर में राज्य का पहला डिटेंशन सेंटर खोला गया? तो हाजीपुर में। हाल ही में बिहार के किस जिले ने स्वरोजगार ऐप लॉन्च किया? तो बक्सर ने। बिहार के किस उपन्यासकार के उपन्यास मैला आंचल का अनुवाद जापानी भाषा में किया जा रहा है? तो फणीश्वर नाथ रेणु के।
बिहार के किस जिले में हाल ही में इंटीग्रेटेड और रोड एक्सीडेंट डेटाबेस शुरू, सेवा शुरू की गई? नालंदा में। बिहार के जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है? तो पूर्वी चंपारण जिले ने। बिहार में चाय की खेती करने में कितने प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा? तो 50 प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। किस युवा को वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया? तो ओम प्रकाश गुजेल को। हाल ही में अटल पेंशन योजना का लाभ उठाने में बिहार का कौन सा स्थान रहा? दूसरा स्थान रहा। मनरेगा का राज्य स्तर पर क्रियान्वयन में बिहार का कौन जिला प्रथम स्थान पर रहा? पूर्वी चंपारण मनरेगा में राज्य स्तर पर। प्रशासन के बेहतर संचालन के लिए किन जिले की जमीन को पटना में शामिल किया गया? तो सारण और वैशाली के। ई श्रम, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ई श्रम पोर्टल में बिहार का कौन सा स्थान रहा? तीसरा स्थान रहा। हाल ही में छठे राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के भारतीय क्षेत्रीय सम्मेलन की मेजबानी किसने की? तो बिहार ने की। हाल ही में जारी राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के आंकड़ों के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक छह एक हजार नब्बे हो गया है। बिहार के राज्य का मुख्य सचिव किसे बनाया गया? तो आमिर सुबहानी को। हाल ही में किस व्यक्ति को माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अमरेंद्र कुमार आर्य को। बिहार का पहला सोलर प्लॉटिंग फ्लोटिंग प्लांट कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तैरता हुआ सोलर प्लांट जो है दरभंगा में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बिहार के किस जिले में सीएनजी स्टेशन बनाने का प्रस्ताव किया गया है? तो पटना जिले में CNG station. Bihar national choice award 2021 से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर अभिषेक राज को। बिहार के किस जिले को देश में नेशनल वाटर अवार्ड 2020 में प्रथम स्थान प्रदान किया गया? तो पूर्वी चंपारण को। हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी हो गई है? निर्वाचन आयोग के अनुसार चौदह करोड़ इक्यानवे लाख इकतालीस हजार तीन सौ सैंतीस। ऑपरेशन टोडरमल किससे संबंधित है? तो भूमि सुधार कार्यक्रम से। हाल ही में जारी डेल्टा रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो खगड़िया जिला। ठीक है। बिहार के किस जिले में मंडी पार्क की स्थापना की जा रही है? अररिया जिले में। बिहार में चलाया गया ऑपरेशन प्रहार किससे संबंधित है? अपराधियों को गिरफ्तार करने के लिए। हाल ही में बिहार के कितने जिलों में जलवायु अनुकूल खेती कराने का निर्णय का प्रावधान किया गया? दस जिलों में। बिहार ऋषि सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर मुकुल कुमार सिंह को। हाल ही में मिस इंडिया ग्लैमरस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? श्वेता सिंह को। राम वृक्ष बेनीपुरी की वर्ष 2022 में कौन सी जयंती मनाई गई? तो 119वीं जयंती मनाई गई। कौन सा राज्य, कौन राज्य सरकार प्राइवेट लैंड परचेस पॉलिसी 2021 लाई है? बिहार। गृह दर्शन ऐप किस राज्य सरकार द्वारा जारी किया गया? तो बिहार के द्वारा। लेट सिंस Let's inspire Bihar, sorry let's inspire Bihar dot org, ये थोड़ा सा अलग कर दिया ना, वही लेट्स इंस्पायर बिहार होना चाहिए डॉट ऑर्ग। यह किसके द्वारा लॉन्च किया गया, किसके लिए लॉन्च किया गया? उद्यमिता के विकास के लिए। हाल ही में बिहार के किस विश्वविद्यालय में सनातन धर्म की पढ़ाई शुरू करने का निर्णय लिया गया? तो नालंदा विश्वविद्यालय में। मोस्ट इंपॉर्टेंट। 24 दिसंबर 2021 को ई निश्चय पोर्टल बिहार सरकार के किस विभाग ने लॉन्च किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट, पंचायती राज विभाग ने। बिहार के ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कितने प्रतिशत लक्ष्य पूरा किया गया? तो तिरासी प्रतिशत का लक्ष्य पूरा किया गया। भारत सरकार ने अयोध्या में संचालित राम रसोई को ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट दिया है। इसका संबंध किस जिले से है? तो पटना से है। ठीक है। हाल ही में बिहार सरकार ने किस एयरपोर्ट के विस्तार को मंजूरी प्रदान की है? दरभंगा एयरपोर्ट के। बिहार सरकार ने कब तक राज्य के सभी घरों में प्रीपेड मीटर लगाने का निर्णय किया है? 2025 तक। देश का पहला शिल्पकला म्यूजियम कहां पर स्थापित करने की घोषणा अक्टूबर 2021 में की गई? तो बिहार में। अक्टूबर में जारी फूड सेफ्टी इंडेक्स 2021 में बिहार की रैंक क्या है? तो 35वीं रैंक है। सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार अक्टूबर 2021 में किस देश की ऑनलाइन शिक्षा से जुड़े अभियान I am you के साथ जुड़े? तो जापान का है ये अभियान। मधुबनी लिटरेचर फेस्टिवल 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? दरभंगा में किया गया। बिहार के किस जिले ने 18 वर्ष की आबादी को कोविड का 100% डोज देने वाला पहला जिला बना? पूर्वी चंपारण। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। बिहार का सबसे ऊंचा टावर पटना में बनाया जा रहा है, उसका नाम क्या है? बापू टावर। कहाँ? पटना में। बिहार में अक्टूबर 2021 में आयोजित रैली ऑन व्हील्स कार्यक्रम किससे संबंधित है? बाघों के संरक्षण से। हाल ही में बिहार आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? तो उदयकांत मिश्र को। बुजुर्ग आबादी वाले राज्यों में बिहार का कौन सा स्थान है? तो तीसरा स्थान है। अक्टूबर में जारी कृषि विभाग 2021 की एक रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कितने रुपए की फसल की क्षति बाढ़ से हुई? नौ सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए की क्षति। विकेंद्र की जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी का उद्घाटन बिहार के किस जिले में हुआ? तो बक्सर न्यायपालिका में, नगर पालिका में। देश का पहला गैंडा प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो पटना में स्थित है। देश का पहला गैंडा प्रजनन केंद्र। ये सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। बिहार में डॉल्फिन पायलट प्रोजेक्ट के अंतर्गत कितने वॉच टावर का निर्माण किया जा रहा है? तीन वॉच टावर का। इसरो में बिहार के किस वैज्ञानिक का हाल ही में चयन हुआ? तो आशुतोष कुमार का। 16 से 17 जनवरी 2021 को बिहार के किस स्थान पर राज्य का पहला पक्षी महोत्सव आयोजित किया गया? तो जमुई के नागी और नकटा पक्षी आश्रय में राज्य का पहला पक्षी महोत्सव था। हाल ही में फायर क्ले बिहार में कहाँ पर मिला है? भागलपुर के कटल गांव में। बिहार के किस गणितज्ञ ने हाल ही में 2500 से अधिक फार्मूला बनाकर golden book of world record में नाम दर्ज किया? तो किसलय शर्मा ने।
सात निश्चय टू के तहत बिहार एक एक पंचायत में अधिकतम कितनी सोलर स्ट्रीट लाइट देंगी, स्ट्रीट लाइटें होंगी? 150 अधिकतम। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने बिहार में कितने स्थानों पर एयरपोर्ट निर्माण के लिए जमीन की मांग की है? तो पाँच स्थानों पर। बिहार के किस विश्वविद्यालय ने 10 अक्टूबर 2022 को अपना 150वां स्थापना दिवस मनाया? तो पटना विश्वविद्यालय ने। काले हिरण संरक्षण के लिए अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में बनाने का लक्ष्य है? तो बक्सर में। बिहार के किस काले हिरण के लिए बक्सर में। बिहार के किस जिले में चाय कंपनी की स्थापना की जाएगी? किशनगंज में। बिहार चक ऐप किससे संबंधित है? चकबंदी से, चक से याद रखिएगा। रामायण सर्किट का निर्माण बिहार के कितने जिले में किया जा रहा है? तीन जिलों में, सीतामढ़ी, बक्सर और दरभंगा में। राज्य का सबसे बड़ा औद्योगिक पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो गया में सबसे बड़ा औद्योगिक पार्क राज्य का होगा। बिहार में सड़क मरम्मत की निगरानी के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया? तो अनुरक्षण ऐप को। हाल ही में बिहार के किस जिले में मरीन ड्राइव का निर्माण किया जा रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पटना में। हाल ही में किस स्थान पर बिहार का सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल बनाया जा रहा है? सारण में। चार्मिंग चंपारण प्लेटफॉर्म की शुरुआत कहाँ करने का प्रस्ताव है? वाल्मीकि नगर में। बिहार में कितने जिलों में कृषि यंत्र बैंक की स्थापना की जाएगी? तेरह जिलों में। Man of the universe ambassador के सम्मान से बिहार के किस युवा को सम्मानित किया गया? तो शिवम खनित्र को। Man of the universe ambassador. नवंबर 2021 में बिहार में कितने सीएनजी स्टेशन खोले जाने की घोषणा की गई? 21 CNG station. Hit Covid app किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया? बिहार के द्वारा। बाघ सर्किट से संबंधित स्थल केसरिया बिहार के किस जिले में स्थित है? तो पश्चिमी चंपारण में स्थित है। सात नवंबर 2021 को आयोजित छठा अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन 2021 कहाँ पर आयोजित किया गया? राजगीर में। 2022 में बिहार की कितनी हस्तियों को पद्म पुरस्कार मिला है? तो आठ हस्तियों को पद्म पुरस्कार मिला है। राज्य विलास रामविलास पासवान को मरणोपरांत वर्ष 2021 के किस सम्मान सम्मानित किया गया? पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। नवंबर 2021 में आयोजित पचहत्तरवें स्कॉच सम्मेलन में स्कॉच गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड जीतने वाला राज्य कौन सा है? तो बिहार राज्य है। नवंबर 2021 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार के सरकारी स्कूलों में 6 से 14 आयु वर्गों के बच्चों के नामांकन में वृद्धि वर्ष 2021 में देखी गई कितनी? अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 में बिहार का स्थान कौन सा है? तो सत्रहवां स्थान है। हाल ही में जारी एसडीजी शहरी सूचकांक में पटना का स्थान कौन सा है? बावनवां स्थान है एसडीजी शहरी सूचकांक में। बिहार समाज कल्याण के अंतर्गत समेकित बाल विकास सेवा को सराहनीय कार्य के लिए डिजिटल कैटेगरी में किस अवार्ड सम्मानित किया गया? स्कॉच सिल्वर अवार्ड से। बिहार के किस योजना को स्कॉच संस्थान ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए रजत पुरस्कार दिया है? तो मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना के लिए। वर्ष 2020-22 में बिहार में धान खरीद का लक्ष्य कितना रखा गया है? 45 लाख मीट्रिक टन का।
स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के अनुसार बिहार में सबसे स्वच्छ गंगा तटीय शहर कौन सा है? मुंगेर। स्वच्छता सर्वे 2021 के अनुसार एक लाख से पचास हजार आबादी वाले शहरों में बिहार में सर्वश्रेष्ठ स्थान हासिल किसने किया? सुपौल ने। स्वच्छता सर्वे 2021 के अनुसार एक से दस लाख आबादी वाले शहरों में सर्वोच्च स्थान किस शहर ने हासिल किया? गया ने। ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए बिहार के किस मिशन को प्रतिष्ठित गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन के को। मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना के अंतर्गत आर्थिक रूप से युवाओं को सबल बनाने के तहत युवाओं को दिए जा रहे कौशल प्रशिक्षण की ताज़ा रैंकिंग में किस जिले ने प्रथम स्थान हासिल किया है? बेगूसराय ने। हाल ही में हुए एक समझौता के अनुसार बिहार और उत्तर प्रदेश के कितने गांवों के अदला बदली को मंजूरी दी गई है? सात गांवों को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बिहार ई विधान को लागू करने वाला भारत का कौन सा राज्य बना? तो प्रथम राज्य बना। जल शक्ति मिशन द्वारा 25 नवंबर 2021 को नदी शहर गठबंधन की शुरुआत की गई। इसमें देश भर के 30 में से बिहार के कितने शहर शामिल किए गए? तो चार शहर। जनजातियों के विकास के लिए बिहार कृषि विश्वविद्यालय की डॉक्यूमेंट्री फिल्म उम्मीद को राष्ट्रीय ग्रामीण और पंचायती राज संस्थान द्वारा आयोजित कार्यक्रम में कौन सा स्थान मिला? तो दूसरा स्थान मिला। राज्य का सर्वोच्च मौलाना अबुल कलाम आज़ाद शिक्षा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर शंकर नाथ झा को सम्मानित किया गया। हाल ही में आयोजित Uganda para badminton international tournament 2021 में बिहार के प्रमोद भगत ने कितने पदक जीते? तो तीन रजत पदक इन्होंने जीते। विश्व बाल सप्ताह पर किड्स टेक ओवर के तहत किस बालिका को एक दिन के लिए यूनिसेफ बिहार की जिम्मेदारी सौंपी गई? आद्या को। ये आ सकता है प्रश्न, याद रखिएगा। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पांचवा द्वितीय चरण के आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल प्रजनन दर कितनी है? तो तीन प्रतिशत है। कि, कितना है? तीन प्रजनन दर है कुल। Total fertility rate T F R तीन है। ऐप को लॉन्च किया गया, सॉरी, दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित चालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में बिहार पेवेलियन को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो स्वर्ण पुरस्कार से। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय और ऊर्जा दक्षता ब्यूरो द्वारा जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2020 में बिहार को किस श्रेणी में रखा गया है? तो आकांक्षी श्रेणी में। नीति आयोग द्वारा जारी डेल्टा रैंकिंग अक्टूबर 2021 के अनुसार बिहार के कितने जिलों को शिक्षा के क्षेत्र में पांच सर्वश्रेष्ठ सुधार बाल जिला माना गया? तो पांच, ठीक है, तो पांच जिलों को। प्रधानमंत्री डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत बिहार के किस जिले को प्रथम स्थान मिला है? तो मधुबनी को। नीतीश कुमार ने किन जिलों में 100-100 मेगावाट के सौर ऊर्जा प्लांट स्थापित करने की घोषणा हाल ही में की? जमुई और बांका में।
राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे पाँच के अनुसार बिहार में बेहतर घरेलू स्वच्छता सुविधा का उपयोग करने वाले लोगों की संख्या में किस जिले में सर्वाधिक वृद्धि हुई? तो रोहतास जिले में। बिहार जल जीवन मिशन द्वारा जारी रैंकिंग के अनुसार हरियाली बढ़ाने के मामले में किस जिले ने राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो गया ने। किसे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया जो बिहार के रहने वाले हैं? तो डॉक्टर सहजानंद प्रसाद सिंह को। चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार के किस खिलाड़ी ने दो दो स्वर्ण पदक जीते? तो श्रेयसी सिंह ने। बिहार में किसे पहला कचरा मुक्त शहर का दर्जा दिया गया है? तो सुपौल को। कोरोना कोरोना पेंडेमिक में corona pandemic dimension and perspectives के लेखक कौन है? प्रोफेसर कुमार चंद्रदेव। पुस्तक अभी मैं जिंदा हूँ गौरैया के लेखक कौन है? संजय कुमार। हाल ही में चर्चा में रहा बेल औद्योगिक क्षेत्र बिहार किस जिले में है? तो मुजफ्फरपुर, ये मुजफ्फरपुर जिले में है। स्मार्ट सिटीज मिशन और food safety and standards authority of India की संयुक्त पहल पर आयोजित इट स्मार्ट सिटीज चैलेंज में बिहार की कौन सी सिटी देश की सर्वोच्च ट्वेंटी में, टॉप ट्वेंटी में शामिल है? तो पटना। देश की टॉप ट्वेंटी में कौन शामिल है? पटना सिटी शामिल है, शामिल है इसमें। तो ये था जो बिहार का करंट अफेयर्स है पिछले छः, विगत छः महीना का। यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आ जाएंगे आपके। इसके अलावा रामायण वीडियो भी आप लोग देख लीजिएगा बिहार वालों, जो कि कल आएगा, उसकी पीडीएफ भी ले लीजिएगा, वो पढ़ लीजिएगा, ये पढ़ लेंगे तो पीसीएस हो, बिहार हो, आरओ हो, कोई भी, तो उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद बिहार के लिए बिहार स्पेशल जीके का वीडियो कल मैं दूंगा, कल रामायण आएगा, इसके बाद फिर बिहार जीके का वीडियो। उसके बाद कभी भी अगर कल रामायण सुबह आ जाता है तो शाम को बिहार का स्पेशल जीके या परसों बिहार जीके कर लेंगे, ठीक है। तो उसको देख लेंगे, पर्याप्त रहेगा, एक ही वीडियो में बिहार स्पेशल पर, कंप्लीट करवा देंगे। बाकी कोई क्वेरी हो तो आप व्हाट्सअप नंबर हमारा है nine four five three double seven five zero three nine, संपर्क करके क्वेरी कर सकते हैं, अपनी कमेंट बॉक्स में क्वेरी कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम ग्रुप का, ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ वीडियोस वहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं, मैगजीन्स हमारी जो हर मंथ हम देते हैं और डेली के पीडीएफ जो करंट अफेयर्स के हैं वो भी, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।